हलो इस्टुडेंट मैं सूर्य प्रकास प्रवक्ता बोति की गवर्मेंट पॉली टेक्निक कॉलेज जालावाट से इस्टुडेंट आज इस वीडियो में हम फस्ट येर सेकेंड सेंड विशे कोड टू जिलो टू एप्लाइड फीजिक्स के बारे में जो उसका फर्स्ट यू इट है उसका फर्स्ट टोपिक है वेव मोसन यानि कि तरणगती के बारे में जानकारी प्राप्ट करेंगे तो आइए स्टार्ट करते हैं वेव मोसन देखिए तरंगती अपने आप में एक इस्पेशल टाइप गती है मतलब नॉर्मल गती में क्या हो सँ स्थान से दूसरे इस्थान पर जाते वे आपको देख रहा हूं ठीक है तरण गती में तोड़ा इससे अलग है वहां पर जो द्रव्य है यानि कि जो पढ़ार्थ है पढ़ार्थ की गती नहीं होती है मित जो होती है उघ्यरन के तरीके- अलग हो वेव या जिस माध्यम से तरंगती कर रही है उस माध्यम के कणों का जो है वो अपनी मूल इस्तिती से क्या हो रहा है कोई नेट विस्थापन या डिस्प्लेस्मेंट जो है वो नहीं होता है खीक है वो सिर्फ हो सकता है कि अपनी माध्य इस्तिती के इर्धीरत क्या कर सकते है लेकिन उर्जा का जो इस्तानांतर वो होता है तो ultimately wave motion या तरंग गति जो होती है वो क्या है उर्जा का इस्तानांतरन करने की एक विती है जिसमें द्रव्य गति नहीं करता है या कह सकते हैं कि द्रव्य अपने इस्तान से एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर गती नहीं करता है ठीक है, for example suppose करिए कि आप क्या करते हैं, पत्थर लेके पत्थर लेके पत्थर को जोड से खींच के और हम फैंकते हैं, ठीक है फैंकते तो क्या हो रहा है, जो हमारी उर्जा है, जो हमने उसको खेंच के और उर्जा से किया कि पत्थर को फेका है, तो हमने उर्जा किया कि पत्थर को ट्रांसपर किया, अब वो उर्जा के साथ साथ वो जो पत्थर है वो दरविया है, वो भी क्या कर रहा है, गती कर रहा है, और किसी कास की खिड़की लुठी तूल जो पत्lar है वो उसे हम क्या कहेंगे टरंगती नहीं कहेंगे ठीक तो सबसे बड़ी चीज क्या है कि द्रव्य की गती नहीं होती है लेकिन उड़जा ट्रांसफर होती है एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर ठीक है पहले चीज दूसरा एक्जामपर लीजिए कि आपने अगर कभी एक गोर किया हो तो आप कभी जो पानी है तालाब है या किसी टब में अंदर पानी रख दीजिए तीक है या तालाब में किया होगा या कहीं पानी भरा होगा वहाँ पर आप कागज का टुकड़ा रखो तो कागज का टुकड़ा उपर की और तेरता रहे अब एक पत्थर को बीच में धीरे से फेंकिए तो जैसे ही फेकेंगे तो पत् नीचे गति कर रहा है ठीक है जबकि उर्जा की दिसा में ट्रासपर ओ रही है h الإ trijي दिसा के अंदर यानि यहीं कि उर्जा ट्रासपर हो रही है यानि KI पत्तर फेका वहा से लेगे और किनारी की तरह अप उर्जा का इस्तरा अंतरत नहीं तो हो रहा है । ऊर्जा तो उपर नीचे होता है तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पर भी क्या हो रहा है यहां पर पानी के कणों का पानी के कण है वो गती नहीं कर रहे हैं वो सिर्क उपर नीचे गती कर रहे है अपनी माद्य सित्री के गिड़ और उर्जा जो है वो क्या हो रही है सेंटर में से किनार बोतिक जगत में कई जगे हमें उर्जा को एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर पहुचाने के आवशिकता होती है ठीक है तरंगती एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर तक द्रव्य के वास्तिविक बोतिक इस्तानांतरन के बिना उर्जा संचरन की एक महत्रपूर्ण विदी है important क्या चीज है यहां पर द्रवे के वास्तविक बोत्तिक इस्तानांतरन के बिना उर्जा संतरन की एक महतपून विदी है यह सबसे important है क्या है पदार जो है वो वास्तविक रूप से इस्तानांतर नहीं हो रहा है ठीक है से स्रुफोर्ट सिफ क्या हो रहा है उर्जा का संचरण होता है और बास्त जो कण है या जो द्रेवे है जो किन्ट वह क्या करते है हिए मादेशिति के गड़ती करते हैं लेकिन उस मादेश Pocket कभी छोड़ते नहीं एक कमपन कर सकते हैं तो बोतिक की कि लगबग सभी साखाओं में तरंग गति का सम्मझ मुलब किसी भी साखा में आप चले जाए ये लगबग बोतिकी में तरंग गति सबसे होती हैं जिनको संत्रन करने के लिए माध्यम के अवशब्टा नहीं होती है यहनी कि जो निर्वात में भी गति कर सकती है वो क्या कराती हैं विद्यू चुमब के तरंग होंसी है बहुत simple सा example है विद्यू चुम्बक की तरंगों का सूरज से आने वाले जितनी भी विकीरन है वो सब क्या है विद्यू चुम्बक की तरंगे है ठीक है अब उनको माद्यम क्या आप सकता होती है क्या नहीं होती है क्योंकि सूरज से प्रत्वी तक आते है तो बीच में क्या है निर्वात है ठीक है वो निर्वात में से होते हुए भी गति कर जाती है तो यह सारी की सारी तरंगे कौन सी है वो है विद्जी चुम्बक की तरंगी और इस पूरे के पूरे स्पेक्ट्रम में कुन सा है उसमें भी किरन आगई प्रकास किरन आगई एक्सरे आगई रेडियो आगई गामा आगई इसके अलावा भी और विज़े से यूवी आगए यानिक अल्ट्रावोलेट इंफ्रारेड द्रश्य प्रकास यह सारा का सारा जो है वो कुन सा है अपना यह विद्जी चुम्बक की ठीक है कंडिशन क्या है इनको गती करने के लिए माध्यम की आवशक्ता नहीं होती है जो निर्वात में भी गती कर सकती है ठी सुक्स्म यानिकी माइक्रोंच्ऊ्क्रोपिक वर्ड में चलिंग में सुक्स्म जो अपना जो उसमीं चलिंग जाए रेइ ultrasound जिसमें द्रिवान है उससे एकारंग मातल होती ही है ठीक है तो यह भी आपके काम की नहीं है इसको आप छोड़ दीजी थर्ड नमपर में आती है यांत्रिक तरंगे याने की पदार्तिक मातिम्यान की मेटेरियल मीडियम की आउशकता होती है यांत्रिक तरंगे कहलाती है दोनी तरंगे इसके सबसे बेस्ट एक्जामपल होता है आप ने एक एक जाम आठवी ग्लास में दस्वी ग्लास में जब आप थे तब एक प्रेक्टिकल करते भी थे ठीक है एक पर आप दिया निर्वाद करदा कर दिया प्रेक्टिकल कोई माधिम ही नहीं अंदर संत्रन करने के लिए तो क्या हुआ द्वनी जो सुनाई भी नहीं अपने को अर्थार्थ की द्वनी तरंगों को गती करने के लिए क्या चाहिए माध्यम की आउशिक्ता होती है तो ये क्या है एक तरह की मेकेनिकल वेव यानिकी यांत्रिक तरंग होती है ठीक है कोई दिकत यहां तक नहीं है सबसे पहले तरंग क्या होती है तरंग वो चीज है जिसमें पदार्थ जिसमें माध्यम का जो पदार्थ है खुद गती नहीं करता लेकिन क्या हो रहा है उर्जा का स्तानांतर्ण एक जगे से दूसरे जगे पर हो रहा है कितने प्रकार के हो गई, तीन प्रकार के, विद्यचुंबग के, यांत्रिक और द्रव्य, द्रव्य को आप अभी skip कर दीजे, आपके काम की नहीं है, विद्यचुंबग के है, जो सूर्द से आती है, जितने भी गामा, X, W, X, जो जिनको माध्यम क्यावशक्ता नहीं होती है निर्वात में व्यति कर सकती है यांत्रिक कौन सी है यांत्रिक वे तरंग है होती है जिनको माध्यम किया वशिक्ता होती है संत्रम करने के लिए ठीक है कौन सी हो गई दोनी तरंग हो गई ठीक है चलिए नेक्स्ट अब है तरंग गति के गुंदान पई तरंग गति है उसके ऐपनी बार बार अपनी गति को क्या कर रहा है रिपीट कर रहे है अवर्ति गति कर रहे हैंगे उसके उद्पन विह होते हैं, ठीकैं पानी में पत्था डाहा तो भी क्या है पानी के कन अपनी जगे पर उपन नीचे उपन नीचे गती कर रहे है तो इसका मतलब वो भी क्या है आवर्ति गती हो गई तो पहला केस तो हो गया कि माध्यम के कणों के सतत रूप से आवरती गतिकान उपन विक्षो हो गए हैं दूसरा केवल तरंग आगे बढ़ती है जथा वही तरंग संचरण की दिसा होती है जबकि माध्यम के कण अपनी माध्येस्टेति के आसपास कमपन करते रहते हैं केवल उड़जा ही आगे बढ़ती है माध्यम के कण आगे नहीं बढ़ते हैं और जिस तरप उड़जा आगे बढ़ती है वही तरंग संचरण की क्या होती है दिसा होती है अब यह हो सकता है कि माज्जम खेकण जो है वो अलग दिसा में गति करें षये कोई उसमें वह वाली बात नहीं है कर सकते हैं इसका अज्याम प्लम will next वीडियो ठीक है कि अगर तरंग की गतिय अलग दिशा में हो रही है और माज्यम के अलग दिशा में कमपन कर रहे हैं तो उसे क्या कहेंगे अनुप्रस्त कहेंगे और अगर उसी दिशा में हो रही है तो उसे अनुप्रस्त कहेंगे और अगले वाले में देखेंगे अभी एक बार आप इसको बोल जाईए, आपको सी भी द्यान रखना कि ऐसा हो सकता है, क्या कहेंगे, क्या नहीं कहेंगे, वो बात की बात है, ठीक है, तीसरा है, माध्यम के करणों की कला में लगातार परिवर्तन होता रहता है, अर्थार्थ किसी समय विभिन करणों की माध्य इस्तिती से विन इस्ति रहती है, आगे का कन अपने पिछले कन से कुछ समय पश्चात कमपन करना प्रारम करता है, दूसरा क्या है, कि जो माध्यम के कन है, उन कनों के बीच में क्या होता है, कला परिवर्तित होती रहती है, ठीक है, कन जो है वो आगे का कन है, वो पिछले कन से कुछ समय और मा exclud STEPrando के में हो पत्तर अफेक करेंगे तो कम्पन ऊसके बाद स्टाट हो गे Şu ता है जिस सोग mniej से बागे बढ़ता है उसे तरंख क झा जाता है तब जिस से वह क्रणा जाता है टरंग का वेकशोब का मतलब क्या है जो उपर और दिए तरंका वेग नियत होता है जब कि कणों का वेग भिन बिन इस्ततियों में भिन विन होता है माध्यां की मेरा औलग अलग ... अलग हो सकता है लेकिन तरंग का वर्टी के से निश्चित समय लेती है खलिए निश्चित समय लेती है, उसका तरंका गुण है एक ठीख है? उसका जो आवर्थी होगी वो क्या क्या होगी? फिक्स होती है किसी एक तरंका समय जो है कह सकते हैं उसको कालांतर है वो क्या है? फिक्स है ठीख है, पा exting का गुण है कि अन्य jedyamاءीम की दूसरे मध्य में जाती है तो उसके जैसे सीमा होगी तो वहाँ से परावर्तित अपवर्तित पार्गमित जो भी है वो सारी जो है वो चीजें उसमें हो सकती है चीक है इसमें व्यतिकरण और विवर्तन का गुन होता है तरंग जो है उसके अंदर वेतिकन विवर्तन जो है इनका गुन पाया जाता है कुण मिला कि ये कुछ इसके 4-5-6 कुछ थे गुन धर्म जो हमने देखे हैं तो ultimately हमारे पास क्या है Ultimately हमने आज जो है तरंग गती क्या होती है तो उसका theoretical जो प्राडूपे हमने वो देख लिया है इसमें हो क्या रहा है एक तो निश्चित समय में इसका तरंग का वेग निश्चित होता है माज़्यम क एकनों का वेग अलगल हो सकता है लेकिन तरंग का वेग फिक्स होता है तरंग की आवर्ति, समय अंत्राल, आवर्तकाल वो सब फिक्स होते हैं परावर्तन, अवर्तन, विवर्तन ये सब गुनदर्म वो व्यतिकरण ये सारे की सारे गुनदर्म उसमें होते हैं ठीके, जो विक्षोब होते हैं वो क्या होते हैं एक ही वेक से आगे की और बढ़ते हैं ठीक है करणों की शतत रूप से आवर्ति कतिकी कारण से तरंग उत्पन होती है ठीक है फिर इसके बाद में इनको अपने बाटा भी था दो-तीन भागों के अंदर वो भी हमने देख लिया था कौन-कौन से बागों आता था इसको जो वी जचुनबक की तरंगों के रूप में द्रिवी तरंगों रूप में और इसमें यांतिक तरंग के रूप में ठीक है वीचुम्बक कि जिसको माझेम किया सकता होती है वह यांतरिक है और चोटे-चोटे कनों से रिलेटेड होती है जो दर्वी उसको सम्मंद होती है उसे दर्वय तरंगे कहते हैं कोल मिला के बारे में मोटा-मोटा जो प्रारूप था वह हमने आज देख लिए अगर आपको कोशी भी कंसेप् दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट करतीजिए थैंक्यू बेरी मच्च